नमस्कार दोस्तोर रावन स्टॉक मार्केट में आप सभी का स्वागत है तो इस वीडियों देखने वाले छोटे से पेनी स्टॉक के बारे में तो पेनी स्टॉक मतलब क्या है जिस स्टॉक की जो प्राइस है बिलोव 10 रुपईज बिलोव 20 रुपईज रहते ऐसे स्टॉक को तो कौन सी पॉजिटिव रिपोर्ट है पूरे डीटिल में देखने वाले लेकिन वीडियो के स्टार्ट में डिस्कलेमर कोई भी स्टॉक लेते तो खुद का स्टड़ी जुरू कीजे क्यों कि यहां पर पेनी स्टॉक के बहुत ज्यादा रिस्क है इस स्टॉक में बहुत स उते लोग चोटी इनवस्ट़ाट स्टोन हो जाते और यहां पर कंपनी का बिजनेश चेक नहीं करतें सीध्या पर रिटन चेक कर के बाई करनी के कोशिश करतें तो जय shap कि उनलाव जो शूरे जो कपाबी को बनना उसको हैं रिखुट क कांपनी काम क्ता बिजनेश तो तो आपको कोई भी खत्रा नहीं होना चाहिए अपके पोटफोलियो को यहां पे एक रिपोर्ट किया है आप लोग पढ़ सकते हैं यहां पे रिपोर्ट पेश किया है यहां पे बोला गए इंडिया टेक्स्टाल इंड़स्ट्री आएंड दे रोड टू 200 billion dollar ecosystem तो इसका मतलब क्या है यहां पे आने वाले समय में इंडिया की जो टेक्स्टाल इंड़स्ट्री बहुती बड़ी होनी वाले और इसके चलते लगबग 200 billion dollar की ecosystem क्रेट हो सकते हैं इसके लिए रास्ता खुला इसा एक रिपोर्ट है इसकी पीछे के रिजन के इसकी पीछे यहां पे national textile policy बिलाए थी अलग-अलग policy की दोर है यहां पे company को फाइदा करने की कोशिश की थी यहां पे इंडियान गवर्मेंट ने इसके बाद यहां पे जो TU EPS करके स्कीम थी यहां पे भी बहुत सरी company को फाइदा होता जो textile industry में काम करते इसके चलते आने वाले समय में 2030 2030 तक यहां पे इंडियान गवर्मेंट चाहते है जो भी textile market है इंडिया का यहां पे बहुत ही बढ़ा होना चाहे और यहां पे हम लोग बाहर के country को export करने के कोशिश करने चाहे टेक्स्टाल लेटे जो भी product है तो बहुत ही आच्छा प्लान है आने वाले समय में सेक्टर में जो भी company काम कर रहे है जैसे की page industries है इसकी बाद अलोक industry है यहां पे सुरट टेक्स्टाल को थोड़ा बहुत ही फायदा हो सकते है उसकी पीछे का reason है company की balance sheet बहुत ही कम जोर है यहां पे Indian government कौन से company को यहां पे फायदा करने के कोशिश करेंगी जो भी profitable company उनका पपम में चेक करेंगे और PLS scheme देने के कोशिश करेंगे लेकिन आभी तक देखा जेते सुरट टेक्स्टाल की balance sheet इतनी कुछ खास नहीं कभी company को घाटा होता है कभी company को profit होता है और दूसरा जो reason है यहां पे risk वो है company का market cap बहुत ही छोटा है company से यहां पे 180 करोड के आसपास है मतलब इतनी छोटी company ना, micro cap company ऐसे company में risk बहुत ही ज़्यादा रहते है innovation करनी की तो क्या करना है अगर आपको कुछ सीखना है इस stock से थोड़ा ही पैसा लगाए ज्यादा से ज्यादा 200 रुपए मैं तो बोलता हूँ अगर 200 रुपए डूप जाएंगे आप तो आपको कोई गम ने देने के लिए बहुत ज़्यादा मिल सकते है इस company की तरब से यह तो था आज के वीडियों पर सूरट टेक्स्टैल के लिए अगर वीडिया चलागा तो लाइक कर सकते है और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं